जैसे धान की फसल में हम है ना जीवाणु खाद जीवाणु खाद भी वो खाद होते हैं जो जिस जो सूक्ष्म जीव जो होते हैं वो हमें जो एटमॉस्फेयर का नाइट्रोजन है वो उपलब्ध कराते हैं। जैसे मिट्टी में कुछ फास्फोरस है उसको घुला घुल घुला के पौधे को उपलब्ध कराते हैं। पोटाश भी आजकल तो नया जीवाणु खाद आया है, जैसे फॉस्फेट सोल्यूबलाइजिंग और जिंक सोल्यूबलाइजिंग बैक्टीरिया। ये जो जीवाणु है हमारे जो मिट्टी में जो पोटेशियम है या जिंक है उसको घुला घुल के पौधे को उपलब्ध कराते हैं। तो जीवाणु खाद भी हमारे लिए ही उतना ही महत्वपूर्ण है जितने जैविक खाद है। जीवाणु खाद के उपयोग से हमारी जो भी फसल है 10 से 15 प्रतिशत उसकी उपज बढ़ जाती है। जीवाणु खाद के अलग अलग प्रकार होते हैं, जैसे कि राइजोबियम जो हम दलहन दलहनी फसल के लिए उपयोग करते हैं, एजोटोबैक्टर सब्जियों के लिए या अनाज की फसल के लिए उपयोग करते हैं, बीजीए जो नीली हरी हरित शैवालय होता है या फिर एजोला, ये दोनों हम है ना धान की फसल धान की फसल के लिए उपयोग करते हैं। और एक होता है कि फॉस्फेट सोल्यूबलाइजिंग बैक्टीरिया या माइक्रोब्स होते हैं जो हम स्फुरद या फास्फोरस जो होता है मिट्टी में घोल घुल के पौधे को उपलब्ध कराने के लिए। तो ये जीवा जो सूक्ष्म जीव है ये सब कुछ हमारे मिट्टी में जितने भी न्यूट्रिएंट्स है उसको हमारे पौधे तक अच्छी तरह से उपलब्ध करवा के उनकी उपज 10 से 15 प्रतिशत बढ़ाते हैं। धान की फसल में हमें एजोला या फिर बीजीए इसका उपयोग करना चाहिए। जिस इसके उपयोग से आप देखोगे कि 15 से 20 प्रतिशत आपकी जो धान की उपज है वो बढ़ जाएगी। और उसको कुछ नहीं है, आपको जैसे ही आपका पानी जमा हो जाता है, मतलब बिछड़ा लगा देंगे, पानी जमा कर देंगे, तो उसमें हम एजोला का एजोला या बीजीए डाल सकते हैं। एजोला की मात्रा जो है हमें लगभग 10 टन पर हेक्टर डाल सकते हैं, या फिर आप समझ लीजिए दो एक से दो टन पर एकड़ आप डाल दीजिए।
केंचुओं के अवशेष, मल, उनके कोकून, सभी प्रकार के लाभकारी सूक्ष्म जीवाणु, मुख्य एवं सूक्ष्म पोषक तत्व और अपचित जैविक पदार्थों का मिश्रण वर्मी कंपोस्ट खाद कहलाता है।
को अच्छे से गोल को मिला के फिर आप जो अपना जो बीज है जो आप डालना चाहे, दलहन का होगा तो राइजोबियम यूज़ कीजिए, या फिर अनाज या सब्जी का होगा तो आप एजोटोबैक्टर, जो भी कल्चर है आप उसमें अच्छे से मिक्स कीजिए, बीज के ऊपर बीज को उसमें से उपचारित कीजिए और फिर उसको छाया में आधा घंटा सुखा के फिर आप जैसे बुआई करते वैसे करिए। और जैसे कि आप सब्जियों का है बहुत सा बिछड़ा लगता है, सीडलिंग्स लगता है, तो सीडलिंग्स को आप निकालिए, धोइए और फिर उसको उस घोल में जो भी हम कल्चर का बनाता है बनाते उस घोल में उसका जो रूट होता है उसको पंद्रह मिनट तक डिप करना है, उसकी जड़ को पंद्रह मिनट तक डिप करके फिर उसको बाद में आप अपना खेत में लगा दीजिए।